साउथ एफरिका के खिलाब पाँचवा वंडे मैच जीत कर टीम इंडिया ने सीरीज में अपनी चौथी जीत के साथ एतिहास रज दिया पीते 25 सालों में भारत ने मेच बान टीम की सरचमी पर पहली बार कोई वंडे सीरीज अपने नाम की टॉस हारने के बाद पहले बल्ले बाजी करने की चनौती सुविकार करते हुए रोहित शर्मा के शतक की बदौलत पचास उवर में साथ विकिट खोकर 274 रन बनाए हालांकि पहले भारत के लिए शुरबात कुछ खास नहीं रही और पिछले मैच के शतक वी शिखर धवन 34 रन बनाकर आउट हो गए इसके बाद रोहित और कप्तान विराट कोहली ने दूसरे विकिट के लिए वही साजेदारी निभाई और दक्षिट एफरीका के गेद बाजों को नसीहत दी वहीं रोहित ने सीरीज पे पहली बार अर्दशतक बनाया बता दें कि भारत ने इस मैच में मेजबान टीम को 275 रन का लक्ष दिया था जिसके जवाब में दक्षिट एफरीका की टीम 201 रनों पर ही ठेर हो गई इस तरह से भारत ने ये मैच तहटर रन से अपने नाम किया अब 6 मैच की इस वंडे सीरीज में टीम इंडिया मिजबान टीम से 4-1 से आगे है और उसने सीरीज पर अपना कबजा जमा लिया है हलांकि सीरीज का अंतिम मैच खेला जाना अभी बाकी है पर स्पोर्ट्स डैस्क लकी जिकवानी न्यूज इंडिया आप हमारे चैनल को यूच्जूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके लाब आप जूटर पर भी हमें न्यूज इंडिया 17 पर फॉलो कर सकते हैं फेस्बुक पर आप newsindia.nims.unai पर हमें लाइक कर सकते हैं